घर में window लगाने के काफ़ी ऑप्शन है। आप पीवीसी की लगा सकते हो, आप वुडन की लगा सकते हो, लेकिन सब में मैं कहूँगा बेटर और सबसे सस्ती कौन सी है, वो है aluminium window. मैं बताने वाला हूँ क्यों वो सस्ती है, कितना रेट पड़ेगा। अगर चार बाई चार की window लगाओगे या पाँच बाई पाँच की या चार बाई छः की, जो भी window लगाओगे, आपको कितना रेट उसको लगाने में पड़ेगा। कौन सी सबसे अच्छी कंपनी है जिसकी आपको window लगानी है, जिसकी लाइफ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो? इससे रेट का आपको आइडिया लग जाएगा। आपके एरिया में भी लगभग यही रेट चल रहा होगा, दस बीस रुपए आगे पीछे होगा। बस आपको क्वालिटी देखनी होती है। रेट दस बीस रुपए ज़्यादा देना पड़े दे दो, लेकिन क्वालिटी देख लो। तो थ्री डोर की मैं बात कर रहा हूँ जिसमें नेट भी आता है, शीशा भी आता है, और चार बाई चार की window रहेगी। ठीक है, मोस्टली लोग क्या करते हैं, यूज़ करते हैं चार बाई चार की window ही करते हैं, और इसमें जो ग्लास यूज़ किया गया है वो किया गया है छह एम एम का, जो रेट मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। और फ्रेम भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, ब्राउन कलर का फ्रेम है, फॉरेस्ट ग्राउंड जो रहता है ब्राउन। तो window हमारी है चार बाई चार की, आपकी जितने भी window हो, पाँच बाई पाँच की, पाँच बाई छह की, दोनों को मल्टीप्लाई कर लो। चार बाई चार को मल्टीप्लाई किया, सोलह स्क्वायर फीट आ गया हमारा। कितना? सोलह स्क्वायर फीट। फिर window आती है आयोनाइज्ड, जैसे मैंने कहा जो अच्छी क्वालिटी की आती है, जिसका कलर भी नहीं जाता है, कुछ इफ़ेक्ट नहीं होता है, ना मेंटेनेंस की ज़रूरत है, तो उसका इस समय मार्केट में आपको मिल जाएगा तीन सौ पच्चीस रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। तो जिसमें आपकी लेबर भी है, मटेरियल भी है, दोनों चीज़ें इसमें इंक्लूड है, कोई इसमें अलग से आपको कुछ नहीं देना है। तो 16 स्क्वायर फीट किया तो फाइव थाउज़ेंड टू हंड्रेड रुपये हमारा उसका खर्चा आएगा। कितना? पांच हजार दो सौ रुपया हमारा उसमें आएगा मटेरियल प्लस लेबर। ठीक है, अगर लेबर इसमें से निकाल देते हो आप तो आपको ये दो सौ अस्सी नब्बे रुपए पर स्क्वायर फीट से भी दे देते हैं आपको। लेकिन मैं बोलूँगा विद लेबर लो, क्योंकि प्रॉपर से फिक्सिंग उसकी होती है और पॉसिबल हो जब आप एल्यूमिनियम की window लगवाओ, थोड़ी दिक्कत रहती है कि खर्चा बढ़ जाता है, लेकिन ग्रेनाइट जो रहता है window के चारों तरफ़ वो लगा लो, नहीं तो ना पैकेजिंग अच्छे से नहीं होती है, तो वो दिक्कत रहती है उसका निकलने की। तो ग्रेनाइट अगर लगाया होगा तो window आपकी दिखेगी भी अच्छी और लगेगी भी अच्छी, थोड़ा खर्चा बढ़ जाता है उसमें। जो पाउडर कोटिंग आती है उसकी भी क्वालिटी खराब नहीं होती, लेकिन उससे थोड़ा कम रहता है। आयोनाइज्ड और पाउडर कोटिंग में थोड़ा डिफरेंस है, बनाने का तरीका है। इसमें जो पॉलिश पेंट किया जाता है वो तो सही मशीन टेक्नोलॉजी से किया जाता है, इसमें पाउडर कोटेड होता है, ये भी होता है, लेकिन थोड़ी क्वालिटी कम हो जाती है। तो अगर हम चार बाई चार की अगर पाउडर कोटेड लें तो सोलह स्क्वायर फीट आया था हमारा चार इंटू चार, तो दो सौ चालीस रुपया रेट मार्केट में चल रहा है। ये भी मटेरियल प्लस लेबर है, तो इसमें आपका अड़तीस सौ चालीस रुपया खर्चा आ जाता है। कितना? अड़तीस सौ चालीस। और यही अगर आप window चार बाई चार की आ, किसकी लगाने जाओगे, लकड़ी और एमएस का फ्रेम बना के तो आपको कितने की window पड़ेगी? डबल खर्चा पड़ता है इसमें, डबल खर्चा। लेबर भी इतनी तो लेबर पड़ जाती है यार उस विंडोज़ को बनाने में। बाकियों की अगर हम बात करें, अगर आप लकड़ी की लगाते हो, बहुत ज़्यादा खर्चा पड़ता है, दो गुना खर्चा पड़ता है एल्यूमिनियम से। फिर उसमें दीमक लगने के चांसेस होते हैं, पानी से ख़राब हो जाती है, मेंटेनेंस पेंट करते रहो, तो ये झंझट एल्यूमिनियम में नहीं देखने को आपको मिलता है। इसमें आपके पास ऑप्शन बनते हैं, दो किस्म के ऑप्शन बनते हैं, एक रहती है पाउडर कोटेड, एक रहती है आयोनाइज्ड कोटिंग। ठीक है, मैं कहूंगा अगर आपका बजट कम है तो आप लगाओ पाउडर कोटेड, क्योंकि उसका जो रेट चल रहा है मार्केट में, मैं आगे रेट एनालिसिस करने वाला हूं, पूरा खर्चा निकालूंगा एक एग्जांपल लेके। लेकिन अगर हम पकड़ के चलें जो पाउडर कोटेड रहती है, आपने देखा होगा थोड़ा उसमें शाइनेस कम होती है, वो रहती है, स्टार्ट हो जाती है दो सौ दस रुपये से 220, 30, 40 पर स्क्वायर फीट के हिसाब से वो मार्केट में मिलने लग पड़ती है आपको। लेकिन अगर आप ब्रांड की लोगे तो उसमें थोड़ा कॉस्ट ज़्यादा होगा, वो 230 या 240 की होगी, लेकिन नॉर्मल होगे 210 तक दे देंगे। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, आपको वेंडर्स जो होते हैं, दुकानदार बेवकूफ़ बना देते हैं आपको। रेट आप मार्केट में पता करोगे दो सौ तीस रुपये पर स्क्वायर फीट रेट चल रहा है, दो सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फीट रेट चल रहा है, वो चल रहा होगा किसी कंपनी का, कोई ब्रांडेड चीज़ का। लेकिन आप दूसरे के पास जाओगे वो बोलेगा हम दो सौ दस में करके देंगे, लेकिन वो ब्रांडेड चीज़ नहीं लगाता है। मतलब रेट भी देखना, ब्रांड भी देखना। मैं ब्रांड आगे बताने वाला हूँ कौन सा कंपनी का अच्छा है। दो सौ दस से पकड़ के चलो दो सौ चालीस रुपए पर स्क्वायर फीट, कौन सी पाउडर कोटेड। और अगर आपका बजट है थोड़ा ज्यादा तो अच्छा, और क्वालिटी भी आपको अच्छी चाहिए, इसकी लाइफ भी अच्छी हो, शाइनेस भी कम नहीं हो, कलर्स भी मिल जाएं, वो है आयोनाइज्ड कोटिंग जो रहती है वो रहती है, उसमें आपको काफ़ी कलर्स मिलेंगे और वो उसकी लाइफ के साथ शाइन खराब नहीं होती है, ना पानी का इफेक्ट पड़ेगा ना धूप का इफेक्ट पड़ेगा। तो वो आपको मार्केट में इस समय मिलेगी दो तीन सौ बीस रुपये से स्टार्ट हो जाती है, तीन सौ सत्तर रुपये तक वो चलती है। इसमें वही चीज़ है ब्रांडेड नॉन ब्रांडेड का। और अगर हम बात करें ब्रांड कौन से हैं, अभी मैं ब्रांडेड नॉन ब्रांडेड कर रहा हूं कब से। ब्रांड अगर जो आपको मार्केट में इस समय सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे, आप जिंदल का ले लो, जिंदल के काफ़ी क्वालिटी अच्छी है, बाकियों मैंने देखा। फिर बात करें टाटा प्रवेश, इसके भी आपको पैटर्न्स भी काफ़ी मिलते हैं और है भी बहुत अच्छी है। फिर है फेनेस्टा, फेनेस्टा कंपनी का मिल जाता है, वो अच्छा है। फिर है रिबाठी, इस कंपनी का मिल जाता है, वो अच्छा है। ये चार कंपनी मैंने आपको बता दी, आप मार्केट में पता करो ये चार कंपनीज का हमें चाहिए और आपको चूज करना है। पाउडर कोटेड आप तब चूज करोगे, आपका बजट कम है, आपको क्वालिटी अच्छी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, पाउडर कोटेड में कोई क्वालिटी खराब नहीं होती है। फिर अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है और ज़्यादा अच्छा है तो आयोनाइज्ड कोटिंग लो आप, ठीक है। ये क्लियर आपको हो गया कौन सा ब्रांड और कौन सा आपको कोटिंग लेनी है, पर स्क्वायर फीट हमें रेट पता चल गया। फिर इसमें एक और चीज़ ध्यान देनी आती है आपको, वो होता है इसका जो शीशा होता है, इसका मिरर होता है, उसमें भी ध्यान देना है। जब आप रेट बना रहे हो 220 या 300 रेट बना रहे हो, वो आपको रेट हाँ कर देगा, लेकिन जो उसमें ग्लास यूज करेगा वो पतला ग्लास यूज कर देते हैं। तो आपको 6 एम एम या 8 एम एम का ग्लास यूज करना है। मैं अभी बोल देता हूँ, 6 एम एम या 8 एम एम, 5 एम एम का मत यूज करो या 5 एम एम से कम का ग्लास मत यूज करो। ग्लास पे भी लिखा रहता है 6 एम एम का है या 8 एम एम का, वो यूज करो। और उसमें देखो यार प्लेन ग्लास नहीं हो, थोड़ा कलरफुल ग्लास होगा तो एक तो काफी एडवांटेज है, अंदर बाहर नहीं दिखता है, दूसरा वो देखने में भी काफी ज्यादा अच्छा लगता है। ये चीज भी आपको ध्यान देनी है। एक और चीज उसमें आपको ध्यान देनी है, जब आप इसकी आ, लो aluminium window लो, कि उसमें जो आ, जो उसके लॉक हैं, स्लाइडिंग है, वो कौन से लेने हैं आपको, उसमें देख लेना, वो भी आपको ब्रांडेड लेने हैं। डुप्लीकेट कंपनी के भी आते हैं, थोड़े टाइम बाद क्या होता है धूप और बारिश से वो प्लास्टिक के आते हैं, वो ख़राब हो जाते हैं। तो यूपीवीसी के होने चाहिए, अच्छी ब्रांडेड होने चाहिए, ये क्वालिटी देख के ही आपको लेना है। और इसी में काफ़ी चीज़ होती हैं, तो मैं बोलूँगा थ्री डोर स्लाइडिंग डोर जो रहती है वो हमेशा आप लेना। उसमें क्या होता है, एक तो जगह काफ़ी ज़्यादा होता है, तीन पड़ले होते हैं तो सपोर्ट भी मिलती है, थोड़ी ओपनिंग कम होती है, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। उसमें भी अगर आपको ओपनिंग ज़्यादा चाहिए, जो नॉर्मल खिड़की ज़रा बाहर में खुलती है वो भी मिल जाएगा, थोड़ा कॉस्टली वो रहता है। तो आप क्या करो, थ्री डोर रह लो, जिसमें नेट भी रहता है, शीशा भी रहता है, ये सब चीज़ें रहती हैं। और यार थोड़ा ध्यान देना, अगर मैं टेक्निकल की बात करूं तो जो बेस्ट ग्रेड रहते हैं एल्यूमिनियम का वो सेवन ज़ीरो सेवन फाइव ले लेना या सिक्स ज़ीरो सिक्स फाइव ले लेना। और थिकनेस वन पॉइंट टू एम एम उसकी होनी चाहिए। और जो भी एल्यूमिनियम लो I S code one zero three eight को फॉलो करना चाहिए। ये हो गया थोड़ा टेक्निकल।